दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो पर ये सोचकर क्लिक किया है कि यहाँ पर आपको आधार कार्ड से 100 परसेंट loan मिल जाएगा तो भाई यहाँ पर आपको 100 परसेंट loan मिलेगा। सबसे पहले आप Live Proof देख सकते हो, आपके सामने है। मैंने इस एप्लीकेशन से आधार कार्ड की मदद से दोस्तों पूरे चालीस हज़ार रुपये का loan अप्रूव कराया है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों, ये जो पैसा है मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो चुका है। यहाँ पर आपको अमाउंट देखने को मिलेगी और यहाँ पर आपको दोस्तों बैंक का एसएमएस देखने को मिल जाएगा। पैसा हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी हो चुका है, यानी कि क्रेडिट भी हो चुका है। तो दोस्तों, अगर आपको इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत है और आप भी अपने आधार कार्ड से loan लेना चाहते हैं और आप भी ये सोचकर चल रहे हैं कि भाई आपको 100 परसेंट अप्रूवल मिलेगा, तो यहाँ पर आपको अप्रूवल मिल ही जाएगा। देखो, इस एप्लीकेशन के जो अप्रूवल रेट है दोस्तों, वो यूट्यूब पर आप जितनी मर्जी वीडियो देख लें, जितने मर्जी loan app के बारे में सोच लें, ठीक है। इस ऐप का जो अप्रूवल रेट है वो आपको नाइन्टी देखने को मिलेगा, यानी कि अगर सौ लोग यहाँ पर loan के लिए अप्लाई करते हैं तो नाइन्टी लोगों को यहाँ पर loan मिलना ही मिलना है। यहाँ पर दोस्तों कोई भी income proof आपको देने की जरूरत नहीं है और इस ऐप पर loan अप्लाई करने से पहले आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी एज की एलिजिबिलिटी है, यानी कि आपकी जो एज है वो 18 प्लस होनी चाहिए, 18 साल कंप्लीट आपकी एज है। आधार कार्ड पैन कार्ड में आपका सेम नाम है और बैंक में आपका सेम नाम है। भाई यहाँ पर आपको instant approval मिलेगा और पाँच मिनट के अंदर ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर भी हो जाएगा। इसके साथ साथ मैं आपको पहले ही बता दूं दोस्तों, यहाँ पर जो loan अप्लाई करने का तरीका है वो वेरी सिंपल है। इतना आसान तरीका आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं देखने को नहीं मिलेगा। सबसे आसान तरीके से loan देने वाली एप्लीकेशन है ये। इसके अलावा आप किसी और loan app पर जाते हैं तो वहाँ पर आपको घंटों लग जाते हैं दोस्तों loan अप्रूव कराने में, और इसके साथ साथ वहाँ पर काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है loan अप्लाई करना। दोस्तों ज़्यादा बात नहीं करते हैं, डायरेक्ट यहाँ पर हम loan को अप्लाई करते हैं। देखो, इस ऐप का डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिलेगा। जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे आप सीधे प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे। प्ले स्टोर पर पहुंचना है, इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे और जैसे ही ओपन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों please verify your mobile number. यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक फैच हो जाएगा और कुछ इस तरीके से आपको जो है इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा get a loan within a minute, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अलाउ, यानी कि दोस्तों कॉन्टैक्ट एसएमएस एंड लोकेशन की जो परमिशन है उसको अलाउ करना होगा। अलाउ एक्सेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको वाइल यूजिंग दिस ऐप पर क्लिक करना होगा। अलाउ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। सिंपल आप यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड के जो 10 डिजिट हैं वो नंबर यहाँ पर डालने हैं। यहाँ पर आप चेकबॉक्स को सिलेक्ट करके वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वाइल यूजिंग दिस ऐप, इस पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद अपनी एक सेल्फी को कैप्चर करेंगे। सेल्फी कैप्चर करने के बाद दोस्तों सबमिट पर क्लिक करेंगे।
अब आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा easy verify Aadhaar with OTP verification. यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा OTP will be send the phone number link to your Aadhaar card. तो देखो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको आधार कार्ड को वेरिफिकेशन करने के लिए, आधार कार्ड को वेरीफाई करने के लिए दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला ऑप्शन है प्रोसीड टू ओटीपी। देखो अगर आपके पास आपका आधार कार्ड है और आपके आधार कार्ड से लिंक जो मोबाइल नंबर है वो भी आपके पास है, तो यहाँ पर आपको एक ओटीपी डालना होगा। और ऐसी कंडीशन में अगर आपको लगता है कि भाई आ, आ, आपके आधार कार्ड से जो लिंक फ़ोन नंबर है वो आपके पास नहीं है या आपको नहीं पता है, तो सिंपल आप सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं अपलोड आईडी कार्ड पर। इस पर मैं क्लिक करूंगा। उसके बाद मेरे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर to get start kindly select an ID below. Identity type पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दोस्तों कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे और यहाँ पर ऑप्शन है आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि भाई यहाँ पर आपको आधार कार्ड से लोन मिलेगा, तो देखो आप देख सकते हो आधार कार्ड यहाँ पर लिया दिया हुआ है और इसके साथ साथ वोटर आईडी कार्ड दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर आधार कार्ड नहीं भी है तो वोटर आईडी कार्ड से भी आप लोन ले सकते हैं, समझे, वोटर आईडी कार्ड से भी लोन ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड को सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद मेरे सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर देखने को मिलेगा वेरीफाई your ID, next पर क्लिक करूंगा। अब उसके बाद दोस्तों आपका जो आधार कार्ड है उसके फ्रंट साइड की फोटो को कैप्चर करके यहाँ पर अपलोड कर देंगे और उसके बाद बैक साइड की फोटो को कैप्चर करके अपलोड कर देंगे और लास्ट में आपको फिर से अपनी एक सेल्फी देनी है, कैप्चर पर क्लिक करके यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब अभी तक आपने देखा दोस्तों यहाँ पर जो हमारा आईडी का वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमारे सामने नेक्स्ट पेज आता है कि ऐड पर्सनल डिटेल, यहाँ पर देखने को मिलेगा। आप अपना नाम बताएंगे, वैसे बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आपका नाम आ जाता है। यहाँ पर पैन कार्ड पर जो आपका पूरा नाम है वो बताएंगे, पैन कार्ड का नंबर बताएंगे, डेट ऑफ बर्थ बताएंगे, इसके साथ साथ आप अपना जेंडर बताएंगे, मेल है फीमेल है, फुल एड्रेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आपके आधार कार्ड का। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा सिटी, यहाँ पर स्टेट देखने को मिलेगा और इसके साथ साथ यहाँ पर है is your current address same as below address, जो आपने एड्रेस दिया है वो आपका करंट एड्रेस है, यस पर क्लिक करेंगे। बाद में पूछा जाएगा are you politically exposed, क्या आप कोई पॉलिटिकल एक्सपोज्ड व्यक्ति हैं, यहाँ पर आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी एक ईमेल आईडी देनी है, यहाँ पर इनकी टर्म एंड कंडीशन को सिलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला इंटरफेस आता है। यहाँ पर अब आपको इनकम डिटेल देनी होगी। इनकम डिटेल में क्या देना होगा, करंट इनकम टाइप पर क्लिक करेंगे। आप सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं, अनएम्प्लॉयड हैं या अदर हैं, इनमें से किसी एक कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे। पर मैं आपको बता दूं दोस्तों यहाँ पर जो मैक्सिमम लोन मिलता है वो सैलरीड सेल्फ एम्प्लॉय को मिलता है, ठीक है। तो इन दो कैटेगरी को ही आप सिलेक्ट कर लें। जैसे ही आप कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे तो ये कैटेगरी आपके सिलेक्ट होकर ऊपर आ जाएगी। अब नीचे आपको देखने को मिलेगा मंथली इनकम, यहाँ पर आप महीने में जितना भी कमाते हैं यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पर अपनी इनकम को जो है वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा कंटिन्यू वाला ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, बैंक नेम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको भारत के अंदर जितने बैंक है सारे के सारे बैंक देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर अपना बैंक को सिलेक्ट कर लेंगे।
बैंक सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पर आ चुका है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। अब यहाँ पर देखने को मिलेगा बैंक अकाउंट नंबर, ठीक है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी आपका बैंक का अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर डाल देंगे। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि भाई मैंने आपको दिखाया है कि पंजाब नेशनल बैंक में हमारा पैसा आया है, जबकि यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया दिया हुआ है। तो भाई कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो, ये ऐप जब आप लास्ट में loan लेते हैं वहां पर भी आपसे पूछता है कि भाई आप किस बैंक खाते में इस पैसे को ट्रांसफर करना चाहते हैं, यानी कि इस पैसे को मंगाना चाहते हैं। तो आप बाद में चाहकर किसी दूसरे बैंक अकाउंट को भी ऐड कर सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो आपने शुरू में बैंक का खाता दे दिया उसी में पैसा आएगा, तो कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। यहाँ पर बैंक का अकाउंट नंबर देंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे हमारा जो loan का ऑफर है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब हमारे कंडीशन में दोस्तों यहाँ पर हमें पाँच सौ रुपये का loan मिल रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे। उसके बाद अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो एक हज़ार का loan है, पंद्रह सौ का, पच्चीस सौ का, चार हज़ार का, छः हज़ार का, आठ हज़ार, दस हज़ार, सत्रह हज़ार, बीस हज़ार, तेईस हज़ार, पैंतीस हज़ार एंड चालीस हज़ार रुपये। दोस्तों हमें यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये तक का loan मिल रहा है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप पाँच सौ रुपये का भी loan लेना चाहते हैं तो उसको भी आप दो महीने तक के लिए ले सकते हैं, यानी कि इकतीस दिन से लेकर बासठ दिन के बीच आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको छोटा loan लेना है या बड़ा loan लेना है अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको चालीस हज़ार रुपये का loan अप्लाई करूंगा, कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा और जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा मेरे सामने इंटरफेस आ गया। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सिलेक्ट loan टर्म। यहाँ पर हमें दो टेन्योर देखने को मिल रहे हैं। नंबर एक है एक सौ अस्सी दिन, यानी कि छह महीने के लिए loan ले सकता हूँ। दूसरा है दोस्तों दो सौ सत्तर दिन, यानी कि नौ महीने के लिए loan ले सकता हूँ। तो मैं जितने दिन के लिए चाहूँ उतने दिन के लिए loan ले सकता हूँ। यहाँ पर मैं अपनी जो कंडीशन है उसको सिलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद यहाँ पर मेरे सामने इंटरफेस आएगा कि भाई चालीस हज़ार रुपये मैं ले रहा हूँ छः महीने के लिए, ठीक है। मेरे जो प्रोसेसिंग फीस जाएगी एक हज़ार सात सौ उनहत्तर रुपये जाएगी, बैंक में जाएगा अड़तीस हज़ार दो सौ इकतीस रुपये, मेरा ब्याज पड़ेगा सात हज़ार सात सौ नब्बे रुपये और टोटल ड्यू होगी सैंतालीस हज़ार सात सौ नब्बे रुपये। अब देखो ऐसी कोई भी एप्लीकेशन जो कि आपको विदाउट income proof, बिना इनकम जाने आपको loan प्रोवाइड कर रही है, तो वहां पर ब्याज ज़्यादा रहता है। तो अभी तक आपने देखा loan हमारे सामने आ चुका है, loan हमें मिलने भी वाला है, कोई भी हमने income proof नहीं दिया है, कोई बैंक स्टेटमेंट नहीं दिया है, ठीक है। यहाँ पर मैं कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा। उससे पहले मैं यहाँ पर व्यू loan डिटेल पर क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर देखो पूरी की पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको loan का टेन्योर देखने को मिलेगा कि भाई यहाँ पर इतने रुपए की ईएमआई जाएगी, छह महीने के लिए हम loan ले रहे हैं, ठीक है। बैक एरो पर क्लिक करूंगा, उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा। अब आपको यहां पर देखने को मिलेगा कंफर्म डिपॉजिट अमाउंट, यहां पर आपको देखने को मिलेगा अड़तीस हज़ार दो सौ इकतीस रुपये हमारे बैंक खाते में जा रहे हैं। अब दोस्तों यहां पर आपको मेरा बैंक अकाउंट देखने को मिल जाएगा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का जो मैंने दिया है। पर यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये वाला एरो, ठीक है। इस पर मैं क्लिक करूंगा और जैसे क्लिक करूंगा मैं चाहूं तो किसी और बैंक में भी इस पैसे को मंगा सकता हूं। यानी कि दोस्तों यहाँ पर हमें डबल ऑप्शन देखने को मिलते हैं। देखो जैसे मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा ऐड बैंक, इस पर मैं क्लिक करूंगा और फिर से दोस्तों हमारे सामने आ गया बैंक का नाम। अब यहाँ पर आप अपना कोई भी बैंक, ठीक है, मैं यहाँ पर पीएनबी सेलेक्ट करूंगा, आप यहाँ पर कोई भी बैंक अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। अकाउंट नंबर देकर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो बैंक है दोस्तों सिलेक्ट हो जाएगा। अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों हमारा जो loan का एग्रीमेंट है पूरा आ चुका है। loan के एग्रीमेंट को पढ़ लेंगे एक बार, उसके बाद पढ़ने के बाद नीचे देखेंगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों आप एक स्टेप आगे पहुंच जाएंगे और देखेंगे कि भाई ये जो पैसा है जो कि चालीस हज़ार रुपये का loan है, इसमें से अड़तीस हज़ार दो सौ इकतीस रुपये हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए गए हैं। और देखो इनके तरफ से बोला जाता है कि भाई इस पैसे को आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने में बारह घंटे तक का समय लग सकता है। भाई देखो पहले ही बताते हैं, मेरे कंडीशन में तो एक से लेकर दो मिनट के अंदर ये पैसा मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाता है, पर आपकी कंडीशन में अगर 12 घंटे तक आपका पैसा नहीं आया है तो घबराना नहीं है, क्योंकि ये मैक्सिमम 12 घंटे का समय लेकर चलते हैं। फिर से आपको पूरी डिटेल देखने को मिलेगी, view loan detail and schedule पर क्लिक करके आप जो है loan की डिटेल देख सकते हैं। तो पूरा का पूरा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब देखो ऐप की तरफ से हमारे सामने आ चुका है कि your money is the bank, पैसा हमारे बैंक में ट्रांसफर हो चुका है। यहाँ पर अमाउंट देखने को मिलेगी, रिसिप्ट नंबर देखने को मिल जाएगा, कंफर्म रिसिप्ट ऑफ loan पर मैं क्लिक करूंगा और देखो पंजाब नेशनल बैंक से जो मैंने दिया था अड़तीस हजार दो सौ इकतीस रुपये ट्रांसफर हो चुके हैं, बैंक से मैसेज आ चुका है। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों बैंक की तरफ से जो है वो टेक्स्ट मैसेज भी आ चुका है, यहाँ पर देखने को मिलेगा अड़तीस हजार दो सौ इकतीस रुपये और मेरा जो टोटल बैलेंस है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है इस एप्लीकेशन पर आकर instant personal loan ले सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, इस ऐप का नाम है दोस्तों ब्रांच एप्लीकेशन। तो इस ऐप का डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिलेगा, लिंक पर क्लिक करके आप loan के लिए अप्लाई करेंगे, instant approval मिलेगा। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।